Hello friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे, अपने साथ अपने फैमिली का भी ध्यान रख रहे होंगे और इसी के साथ ही अपने आप पढ़ाई भी कर रहे होंगे अच्छे से, ठीक है। और उसी पढ़ाई में मैं अपने इस चैनल के ज़रिए आपकी हेल्प कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज का जो हम लोग टॉपिक लेने वाले हैं वो सेपरेट अपने आप में एक क्वेश्चन है, जी है। आज के टॉपिक का नाम है Kepler's planetary motion या केपलर्स प्लेनेटरी लॉज, ठीक है। बहुत आसान है, लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट भाई आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, देख तो रहे हैं, तो सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मैं नोटिफिकेशन, जिससे मैं जो भी वीडियो डालता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और आपकी एक भी वीडियो मिस ना हो। आपका जो रिवीजन चल रहा है वो कंटिन्यू एक फ्लो में चलता रहे, क्योंकि उसमें भाई कुछ आपका खर्च नहीं होना है, बस आपको एक बार क्लिक करना है, ठीक है। तो जल्दी से ये नेक कम कर दीजिए। तो चलते हैं आज के वीडियो पर। तो आज के वीडियो की हेडिंग डाल लेते हैं, Kepler's planetary laws, Kepler's laws of planetary motion. ये बहुत आसान है। प्लेनेट से रिलेटेड, प्लेनेट के मोशन से रिलेटेड केपलर ने लॉ दिए थे, लेकिन केपलर से पहले भी लोगों ने Planetary motion से रिलेटेड लॉज दिए थे। जैसे सबसे पहले जियोसेंट्रिक मॉडल आया था, सबसे पहले जियोसेंट्रिक मॉडल आया था। जियोसेंट्रिक मॉडल ने बताया था कि अर्थ रुकी हुई, अर्थ इस ब्रह्मांड का सेंटर है, सौरमंडल का सेंटर है और उसके चारों तरफ सन हो और अदर प्लेनेट वो सब घूम रहे हैं। ये मॉडल बताई, ये चीज़ बताई थी जियोसेंट्रिक मॉडल ने, ठीक है। उसके बाद आए आर्यभट्ट जी। आर्यभट्ट जी ने थोड़ा उल्टा बता दिया। आर्यभट्ट जी ने बताया कि अर्थ नहीं है, सन है सेंटर, और सन के चारों तरफ सारे प्लेनेट घूमते हैं। बस ज़्यादा डिटेल नहीं बता पाए थे। उसके बाद भी एक मॉडल आया, फिर उसके बाद में फिर भैया अपने केपलर साहब आए, इन्होंने अपने रूल दिए, इन्होंने अपने रूल दिए। तो इनका जो पहले तीन रूल दिए थे भाई, इनका जो पहला रूल था फर्स्ट लॉ, इसको आपको दूसरा भी हम लोग कहते हैं law of orbit, ठीक है, इन्होंने पहले रूल में बताया कि जो भी प्लेनेट है वो सन के चारों तरफ एलिप्टिकल पाथ पे घूमता है भैया। जैसे हम ये बना दिया एक पाथ, ठीक है, इलिप्स तो आपने देखा होगा, इलिप्स में दो सेंटर होते हैं, इसके दो फोकस होते हैं, एक फोकस ये, एक फोकस ये। इसमें नाम दे देते हैं ए बी सी डी। ठीक है, ये जो ए बी पॉइंट है, ए एंड बी और सी एंड डी, ये दो पॉइंट के नाम अलग-अलग हैं। ए और बी पॉइंट को बोला जाता है perihelion और सी और डी पॉइंट को बोला जाता है aphelion. ठीक है, ये पॉइंट नाम बोले जाते हैं। और ये इसका पाथ है, ये प्लेनेट है, ये है हमारा प्लेनेट, और दोनों फोकस में से किसी एक फोकस पे सन आपका प्लेस होता है। ठीक है, जितने भी प्लेनेट हैं ये सबके सब एलिप्टिकल पाथ पे घूमते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि एलिप्टिकल पाथ किसका ज्यादा है। जैसे प्लूटो है, प्लूटो का जो पाथ है वो सबसे ज्यादा एलिप्टिकल है। ठीक है, और जो बाकी प्लेनेट है किसी का सर्कुलर है, किसी का स्लाइटली एलिप्टिकल है। ठीक है, किसी में स्लाइटली एलिप्टिकल है, किसी का सर्कुलर है, लेकिन सबसे ज्यादा किसका है? प्लूटो का है। ठीक है, तो पहला लॉ में केपलर ने बताया कि जो सन है और प्लेनेट है, प्लेनेट सन के चारों तरफ एलिप्टिकल पाथ पे घूमते हैं और सन किस दोनों में से किसी एक फोकस पर प्लेस होता है। बस ये इनका पहला था। ठीक है, बहुत आसान। दूसरा लॉ उन्होंने दिया सेकेंड लॉ, इसको हम लोग law of area भी बोलते हैं, law of area. उन्होंने कहा कि जैसे ये मैंने पाथ बना दिया, ये सन हो गया, ये हो गया प्लेनेट। ठीक है, मान लेते हैं पहले प्लेनेट यहाँ पे था तो इसको हमने इसको मिला दिया, ये मिला दिया, ये और ऐसे मिला दिया। ठीक है, अभी इसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जब फिगर बना लूँ।
ठीक है, अब देखो उन्होंने कहा सेकेंड लॉ में उन्होंने क्या कहा कि the areal velocity of planet remains constant. The areal velocity of a planet remains constant. क्या कह सकते हो कि planet covers equal distance in equal interval of time. यहां से यहां तक आने में जितनी भी डिस्टेंस कवर करेगा, जितना भी एरिया कवर करेगा, वो इतना यहां से यहां तक आने में उतना ही वो टाइम, अगर टाइम गैप हम देखें तो उतना सेम एरिया यहां पर कवर करेगा। ठीक है, तो यहां पर क्या हो गया, the areal velocity of a planet remains constant. ठीक है, एक चीज और कि जब प्लेनेट सन से दूर होता है, जैसे यहां पर है, तो वो धीरे-धीरे चलता है, लेकिन जैसे जो धीरे-धीरे घूमता है, लेकिन जैसे जैसे वो पास में आता है उसके घूमने की जो टेंडेंसी है वो बढ़ती चली जाती है। क्यों? क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था angular momentum L is equal to I omega, angular momentum remains constant. I क्या होता है, moment of inertia, I is equal to M R square, M R square. ठीक है, अब देखिए जब ये चीज़ कांस्टेंट हो गई तो इन दोनों में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का साइन हो गया। अब देखो जरा, जब प्लेनेट यहाँ पर है तो डिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है, तो ओमेगा क्या हो जाएगा, एंगुलर वेलोसिटी कम हो जाएगी, इसलिए यहाँ पर धीरे धीरे घूमता है। और जब जैसे जैसे पड़ोस में आता जाएगा इसकी रेडियस कम होती चली जाएगी, मतलब ये चीज़ बढ़ रही है तो ओमेगा क्या हो जाएगा, ये कम हो रही है, तो ये चीज़ कम हो रही है तो ओमेगा आपका बढ़ जाएगा। ठीक है, तो एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि जब प्लेनेट सन से दूर है तो धीरे धीरे वो रोटेट करता है, और जब वो प्लेनेट सन के पास में आ जाता है तो तेजी से रोटेट करता है, ऐसा क्यों? तो आपको यहीं से बताना है कि ऐसा क्यों होता है। क्लियर? पूरा पूरा क्लियर हो गया होगा भैया आपका। अब चलते हैं अगले लॉ पे। भाई तीन लॉ थे ना, इसको हटा देते हैं ये। अब आते हैं तीसरे लॉ पे। तीसरा लॉ है भैया आपका law of period, या इसको थर्ड लॉ भी बोलते हो। ठीक है, बहुत आसान है। उन्होंने कहा कि प्लेनेट के टाइम पीरियड का स्क्वायर, जो प्लेनेट घूम रहा है इसके टाइम पीरियड का स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सन और प्लेनेट को मिलाने वाली लाइन या डिस्टेंस जो भी कहो आप, उसकी क्यूब की। ठीक है, जैसे ये लाइन है तो ये आर हो गई, इसकी क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। ठीक है, बस यही तीसरा लॉ है। इसको अगर हम ऐसे भी लिख सकते हैं, T one square upon T two square is equal to R one cube upon R फॉर्मूले के फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं। जब भी भैया केपलर, केपलर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो मोस्टली इसी से क्वेश्चन आते हैं। मोस्टली किसी एक प्लेनेट होगा, कहेगा भैया इस प्लेनेट का टाइम पीरियड इतना है और अर्थ के रिस-, अर्थ के रिस्पेक्ट में बता देगा, कहेगा बताओ भैया इसकी डिस्टेंस कितनी है। जो भी आपको क्वेश्चन कहेगा वो आपके देखिए टी और आर, अगर अर्थ के रिस्पेक्ट में कहे तो टाइम पीरियड हमको पता है, रेडियस भी पता है, वो डिस्टेंस पता है सन से या उस प्लेनेट से डिस्टेंस बता देगा। ठीक है, बिल्कुल डिटो यहाँ पे हम उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये तीन लॉ हैं। तो पहला लॉ क्या था, law of orbit, कि सभी प्लेनेट सन के चारों तरफ इलिप्टिकल पाथ में मूव करते हैं और सन किसी एक पॉइंट पर एक फोकस पर प्लेस होता है। दूसरे लॉ में क्या बताया है, the planetary motion, the areal velocity of a planet remains constant. ठीक है, इसको हम लोग ऐसे भी लिख देते हैं, D A upon D T is equal to constant. ठीक है, ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है। तीसरा क्या था कि प्लेनेट के टाइम पीरियड का स्क्वायर सन और प्लेनेट को मिलाने वाले डिस्टेंस के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, बस। ठीक है, लेकिन अब जो बताने जा रहे हैं भैया, Kepler's law तो इतना ही है, लेकिन अब मैं जो बताने जा रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है, वो डेरिवेशन आ जरूर जाता है पेपर में, कि कहेगा कि न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को केपलर्स के लॉ की हेल्प से आपको डिडक्ट करना है। तो हेडिंग डाल लेते हैं, deduction of Newton's gravitation law with the help of Kepler's law. ये आपको प्रूव करना है। ठीक है, बहुत आसान है। देखो ऐसे, जैसे ये सन है, ठीक है, ये सन है और इसके चारों तरफ प्लेनेट क्या हो रहा है, घूम रहा है। अभी हम इसको मान के चल रहे हैं कि सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है। ठीक है, तो इसको घूमने के लिए एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। तो किसी भी प्लेनेट को अगर सर्कुलर पाथ पे मूव करना है तो एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। तो वो फोर्स, इसका सन का मास होता है कैपिटल एम और इस प्लेनेट का मास है स्मॉल एम। ठीक है, लो भैया, और इनकी डिस्टेंस जो है वो स्मॉल आर मान लेते हैं। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या हो जाएगा, M V square by R.
ठीक है, क्लियर। अब देखो यहां पर v के है ऑर्बिटल वेलोसिटी है, तो as we know that, as we know that जो ऑर्बिटल वेलोसिटी v है क्या है, velocity is equal to displacement upon time या speed equal to distance upon time. तो डिस्टेंस कितनी होगी, two pi r upon capital T, ठीक है, क्योंकि टाइम पीरियड हो जाएगा ना। ये वैल्यू उठा के पुट कर दो इसमें, तो F is equal to small m upon r square कर दो, four pi square r square upon T square, ठीक है। अब देखो जरा, अभी तक तो हम लोगों ने केपलर लगा तो लो, लगा ला को यूज ही नहीं किया, तो यहां लिख देंगे यूजिंग केपलर्स थर्ड लॉ। देखो भैया केपलर की लॉ की हेल्प से हम प्रूफ कर रहे हैं तो उसका तो यूज करना जरूरी है। तो क्या फॉर्मूला होता है, T square equal to K R cube, बस पुट कर दो। तो F is equal to M upon R four pi square R square upon K R cube, ठीक है, कुछ कटेगा, स्क्वायर बचेगा, ठीक है, बस ये आपका स्मॉल एम था, स्मॉल एम है, ठीक। तो यहाँ पे लिख दो F is equal to four pi square upon K small m upon R square, ठीक है। ये आ गया हमारा सेंट्रीपिटल फोर्स। और सेंट्रीपिटल फोर्स किसको जरूरत होता है, इस प्लेनेट को, ठीक है। अब यहां पर इन दोनों के बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स तो लगेगा, इन दोनों के बीच अट्रैक्शन फोर्स लगेगा, वो अट्रैक्शन फोर्स इस पर इसको लगेगा, इससे इसको लगेगा। तो यहां पर हम ये लिख सकते हैं फोर पाई स्क्वायर अपॉन के, ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, कैपिटल एम के। ये क्या है, मास ऑफ सन, इसको लिख सकते हैं मास ऑफ सन, ठीक है, कैपिटल एम के। क्यों? क्योंकि ये जो फोर्स होता है अट्रैक्शन वो म्यूचुअल होता है, मतलब ये इस पे लगाएगा, ये वाला इस पे लगाएगा, इसलिए ये जो टर्म है इसलिए इसको हमने इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल कर दिया, ठीक है। जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो हम क्या करते हैं, एक कांस्टेंट ऐड कर देते हैं, कांस्टेंट कैपिटल जी, ये हो गया कैपिटल एम, ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो। Now F is equal to capital G capital M small m upon R square. यही तो भैया newton's gravitational law था, ठीक है। और ये चीज आपकी इंपॉर्टेंट है, ठीक, कुछ नहीं किया मैंने, मैंने क्या किया, सीधे सीधे एक कॉन्सेप्ट लगाया कि सेंट्रीपिटल फोर्स निकाल लिया, और सेंट्रीपिटल फोर्स में ऑर्बिटल वेलोसिटी वाला कॉन्सेप्ट लगा दिया और तुरंत Kepler 3rd law का यूज कर दिया। लो खड़ाक से आंसर आ गया। ठीक है, कोई डाउट कुछ नहीं है। ठीक है, अब अगर आपसे पूछ लिया जाए कि deduction of Kepler's third law with the help of Newton's gravitation law, देखिए जस्ट उल्टा है, यहां पर ग्रेविटेशन लॉ को प्रूफ कर रहे थे न्यूटन के थर्ड लॉ की हेल्प से, और यहां पर हमको न्यूटन के थर्ड लॉ को प्रूफ, वो केपलर के थर्ड लॉ को प्रूफ करना है ग्रेविटेशन से। जस्ट उल्टा है, देखेंगे जरा। ये सन है, ये प्लेनेट है, इसका कैपिटल एम मास है, इसका स्मॉल एम है, बीच की डिस्टेंस है आर। ठीक है, ये चारों तरफ घूम रहा है, तो इसको क्या चाहिए, सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए, small M V square by R. ये सेंट्रीपिटल फोर्स को दे कौन रहा होगा, ये सेंट्रीपिटल फोर्स को कहां से मिल रहा होगा, दोनों के बीच लगने वाले अट्रैक्शन फोर्स से। तो हम इसको ऐसे ले सकते हैं, capital G capital M small M upon R square. देखो कोई डाउट, ये अट्रैक्शन फोर्स को मिल रहा है यहां से। ठीक है, आप जो कट पाए काट दीजिए, ये कट गया, एक आर से एक आर कट गया। ठीक है, क्लियर। बस v is equal to v square रखो, v square is equal to g capital M upon small r. ठीक है, और ये v क्या ऑर्बिटल वेलोसिटी, अभी ऑर्बिटल वेलोसिटी हम लोगों ने ये निकाला था। देखो तो यहां पे लिख देंगे, इसको हटा देते हैं। As we know that, as we know that v is equal to 2 pi r upon t, value put कर दो, क्या हो जाएगा 4 pi r square upon t square is equal to g capital M upon r. ठीक है, बस देखो इसको इधर इसको इधर, four pi R cube is equal to G capital M into T square. तो इसको ऐसे लिख सकते हो, T square is equal to four pi upon G M R cube. ठीक, देखो भैया ये सबसे तो कांस्टेंट लिखी है ना, ये तो कैपिटल एम है, कैपिटल बना दें। ठीक है, फोर भी कांस्टेंट, पाई भी कांस्टेंट, जी भी कांस्टेंट, एम भी कांस्टेंट, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, T square directly proportional R cube. ठीक है, यही तो होता है Kepler's थर्ड लॉ। बस इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, T square is equal to constant add कर दो, इस कांस्टेंट की वैल्यू होती है भैया two point nine seven ten की पावर माइनस नाइनटीन, और यूनिट निकालें तो सेकेंड स्क्वायर मीटर की पावर माइनस थ्री। ठीक, बस जस्ट दोनों देखो एक दूसरे के उल्टे हैं। यहां पर हम लोगों ने न्यूटन्स ग्रेविटेशन लॉ की को डिडक्ट किया है किसकी हेल्प से, Kepler's law की हेल्प से, और यहां पर Kepler's law को डिडक्ट किया है किसकी हेल्प से, न्यूटन्स ग्रेविटेशन लॉ की हेल्प से। ठीक है, ये भैया दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज्यादा। ये डंडा खींचा हुआ है भैया, कोई वन नहीं लिखा है। ठीक है, ये आपको अच्छे से तैयार करना है, इंपॉर्टेंट है, डेरिवेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतने रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इलास्टिसिटी के बारे में पढ़ेंगे और आपको गारंटी दिलाते हैं कि मैं इस बोर्ड पर एक फिगर टाइप बना दूंगा, उससे पूरे उस चैप्टर के इलास्टिसिटी या मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड कि पूरे के पूरे फॉर्मूले आपको याद हो जाएंगे डेफिनेशन के सहित। लेकिन बस आपको चैनल पे साथ में रहना पड़ेगा। ठीक है, कंफ्यूजन मैं दूर करूंगा, Physics को इजी मैं बनाऊंगा, लेकिन आपको बस साथ में रहना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन थोड़ा घर पे भी प्रैक्टिस करना है, ऐसा नहीं कि बस पाँच मिनट दस मिनट पढ़ लिया काम हो गया, नहीं, ये रेगुलर स्टडी करना पड़ेगा। ठीक है, तो फिर मैं भैया लास्ट में यही कहना चाहूँगा, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जल्दी भैया सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी कर दीजिए, जिससे और भी लोग इससे जुड़ सके। तो इसी के साथ ही फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का भी ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, जो भी डाउट हो पूछते रहिए। Take care and bye bye.